Welcome back to the new video guys. आज हम बात करने वाले हैं Tata Commercial व्हीकल के कुछ ड्राइविंग टिप्स के बारे में, क्योंकि देखो अब ठंड आने वाली है और अभी जो महीना चल रहा है ये है आपका यहाँ पे अगस्त का महीना। सितंबर अक्टूबर के बाद यहाँ पर आपके Winter सीजन शुरू हो जाएंगे, जिसमें आप लोग को यहाँ पे अपनी गाड़ी का ख्याल रखना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर आप सभी के लिए कुछ ड्राइविंग टिप्स लेकर के आ रखा हूँ कि आपको किस तरीके से Winter में अपने गाड़ी का यहाँ पर ध्यान रखना है। देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने Tata Commercial व्हीकल की जो आपकी विंडशील्ड है और उसकी जो मिरर्स हैं आपको वो क्लीन रखने हैं, ठीक है। तो आप इसमें क्या कर सकते हो, तो आपकी गाड़ी का वाइपर है आपको उसको यूज़ करना है। आप ये मत समझना कि यार वाइपर का यूज़ तो जो है सिर्फ और सिर्फ हम बरसात के टाइम पे करते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको ठंडों के टाइम पे भी अपने वाइपर्स का इस्तेमाल करना है। दूसरा क्या है कि आपके सामने जो गाड़ी चल रही है आपको उसकी ब्रेक लाइट पर हमेशा ध्यान बनाए रखना है। अगर कभी भी सामने वाली गाड़ी अपने ब्रेक सप्लाई करती है तो आपको ही ब्रेक सप्लाई यहाँ पर कर देने हैं। थर्ड क्या आता है कि आपको अपनी भी गाड़ी की जो लाइट्स होती है उसको प्रॉपर तरीके से चेक करना है। तो आप दोस्तों रोड में चलते हो तो आप कहीं ना कहीं बर्फ़ का बादल अपने पीछे छोड़ जाते हो, तो आपको उस बर्फ़ के बादल में जो आपकी गाड़ियाँ पीछे चल रही होंगी आपको उनका भी ध्यान यहाँ पे रखना पड़ेगा। उसके बाद आपको ये चेक करना है कि क्या आपका डिफॉगर अच्छे तरीके से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो उसके लिए आपको अपने एसी को यहाँ पे चेक करते रहना है। आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपकी जो विंडशील्ड है वो तो यहाँ पे साफ़ रहे, उसके अलावा जो आपका ड्राइवर और को ड्राइवर वाला जो विंडो होता है आपको उसको भी क्लियर रखना है। सेकंड जो यहाँ पे मैं ड्राइविंग टिप देने वाला हूँ वो मैं कहूँगा कि आपको ड्राइव बड़े केयरफुली करना है, क्योंकि ठंडों का टाइम है, यहाँ पर जो विजिबिलिटी होती है थोड़ी कम हो जाती है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे एग्जिट और एंट्रेंस वाला जो रैंप होता है आपको उसमें खासा ध्यान रखना है और स्लिपरी रोड में आपको शार्प टर्न्स लेने से बचना है। आपको शार्प टर्न्स बिल्कुल भी नहीं लेने हैं। उसके बाद क्या है, जब आप यहाँ पे ब्रिज क्रॉस करोगे तो वहाँ पर आपको खासा ध्यान रखना है, क्योंकि वहाँ पर जो सरफेस होती है वो पहले जम जाती है, उसके बाद जा कर के वो यहाँ पे फिसलन वाली बन जाती है। आपको दोस्तों इंजन ब्रेक को भी कम से कम यूज़ करना है, क्योंकि उससे क्या होगा, जो आपकी गाड़ी है वो वेट सरफेस पे, आइसी सरफेस पे और स्नो कवर्ड रोड पे ट्रैक्शन लूज़ कर देती है। और जब भी दोस्तों आप गाड़ी बर्फ़ के ऊपर चलाओगे या फिर आप किसी भी स्नो के ऊपर गाड़ी को चलाओगे तो वहाँ पर आपको ट्रैक्शन को मेंटेन रखना है। वो तभी हो पाएगा जब आपकी स्पीड जो है वो बहुत ज़्यादा कम रहेगी। अगर आप गाड़ी की स्पीड को यहाँ पे नॉर्मल या नॉर्मल से ज़्यादा चलाओगे तो आपकी गाड़ी यहाँ पे ट्रैक्शन नहीं बना पाएगी और फिर आपके यहाँ पे कोई भी बड़ा हादसा आपके साथ हो सकता है। तीसरी टिप आती है दोस्तों, ब्रेक स्लोली। आपको क्या करना है, ठंडों के टाइम पर आपको अपने ट्रकों का यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ब्रेक का इस्तेमाल स्लोली स्लोली करना है। अगर आपने ब्रेक का पैडल बहुत ज़्यादा हार्डर तरीके से प्रेस करा तो हो सकता है कि आपकी गाड़ी यहाँ पे ट्रैक्शन लूज़ करे और आपका कंट्रोल आपके अपने ट्रक से हट जाए। तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि जो आपका Tata T sixteen S L ultra है आपको उसका इस्तेमाल करना है। अगर आपको नहीं पता तो आपको मैं बता देता हूँ, उसके अंदर आपको एस कैम के एयर ब्रेक्स देखने को मिलते हैं ए बी एस के साथ। और जो आपका Tata का T sixteen S L ultra है उसमें आपको graduated valve controller spring brake chamber देखने को मिलता है पीछे वाले ब्रेक्स के लिए।
और उसमें जो ए बी एस है बहुत तरीके से काम करता है। जितने लोग को नहीं पता कि ए बी एस क्या होता है, ए बी एस को बोलते हैं हम एंटी लॉक ब्रेक सिस्टम। जब भी आप गाड़ी में ब्रेक अप्लाई करते हैं, जिस गाड़ी में ए बी एस नहीं होता है उन गाड़ियों को यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, क्योंकि जो ए बी एस वाली गाड़ियाँ होती हैं वो क्या करती हैं, जब भी आप यहाँ पे ब्रेक्स का पेडल अप्लाई करोगे आपका टायर लॉक नहीं होता है। अगर जिस गाड़ी में ए बी एस नहीं है उसमें जब टायर लॉक हो जाता है तो गाड़ी स्लिप कर जाती है। ए बी एस के साथ क्या होता है, टायर धीरे धीरे अपनी जो स्पीड है उसको यहाँ पे कम करते रहता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि कोई भी यहाँ पे खतरा किसी को भी नहीं होता है। तो यहाँ पे जो Tata T sixteen S L ultra है ये इन सारी चीज़ों के साथ आता है। अगला जो पॉइंट बताने वाला हूँ वो है कि आपको वेदर कंडीशंस को हमेशा चेकआउट करते रहना है। आज के टाइम पे दोस्तों 2023 अब 2024 आने वाला है। इन टाइम में दोस्तों जो टेक्नोलॉजी है वो बहुत ही ज़्यादा आगे बढ़ चुकी है। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है या फिर आपके पास आईफोन है, आपको उसको निकालना है, चेकआउट करना है कि आज की वेदर रिपोर्ट क्या है, आपको फिर अपनी गाड़ी को उस हिसाब से चलाना है। आपको सबसे पहले क्या ख्याल रखना है कि जो फॉग है वो कितना है, स्नो कितनी पड़ने वाली है, विंड कितनी तेज़ चल रही है, कितनी स्लो चल रही है। तो अगर मैं फॉग की बात करता हूँ तो यहाँ पर आपको सभी को पता है, अगर गाड़ी में फॉग जम जाता है अंदर की तरफ या फिर बाहर रोड में फॉग है तो विजिबिलिटी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपनी गाड़ी की जो हेडलैम्प्स हैं उनको बिल्कुल आपको ब्रांड New रखना है और आपको यहाँ पर अपने बल्ब्स को भी चेक कर लेना है, फ्रंट के लाइट्स चेक कर लेना है। सेकेंड, आपकी जो गाड़ी की स्पीड रहेगी, आपको अपनी गाड़ी की स्पीड बहुत ज़्यादा कम करनी है, आपको ओवरटेकिंग से बचना है, आपको ज़्यादा लेन चेंज यहाँ पे नहीं करनी है और आपका जो हज़ार्ड का बटन होता है, हज़ार्ड इंडिकेटर होता है, आपको उसको भी यहाँ पे प्रेस कर लेना है, तब जाकर के आपकी जो गाड़ी है वहाँ पे विजिबल रहेगी। अगर आपको दोस्तों ऐसा लगता है कि आज स्नो पड़ने वाली है तो आपको यहाँ पर भी स्नो में भी अपनी गाड़ी को बहुत ही संभाल के चलाना है, क्योंकि दोस्तों स्नो में मैक्सिमम गाड़ियाँ जो होती हैं अपना ट्रैक्शन यहाँ पे लूज़ कर लेती है। अगर दोस्तों विंड जो है बहुत ही ज़्यादा तेज़ चल रही है तो आपको उसका भी ख्याल रखना है, क्योंकि जब हवा तेज़ चलती है तो हवा अपने साथ यहाँ पर धूल भी लेकर आती है, जिससे जो विजिबिलिटी होती है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। और जो मैंने आपको ऊपर पॉइंट बताया था ब्रिज का, ब्रिज बेसिकली क्या करता है, ब्रिज जो होता है पूरा मेटल का बना होता है, तो वो सबसे पहले जमता है और उसके बाद क्या होता है कि उसमें सॉल्ट सैंड वगैरह हर एक चीज़ जम जाती है, स्नो आइस सब जम जाता है, जिसकी वजह से उनमें से गाड़ी निकालना बहुत ही ज़्यादा टफ हो जाता है, क्योंकि गाड़ी स्पिन करती है, ट्रैक्शन लूज़ करती है, तो आपको उस चीज़ का भी ध्यान रखना है। पांचवा जो पॉइंट है वो है दोस्तों ब्लैक आइस के ऊपर। आप सबको पता है कि ब्लैक आइस कितनी ज़्यादा डेंजरस होती है, अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ। जब भी यहाँ पे बर्फ़ जमती है रोडों के ऊपर, जब वो ताज़ी बर्फ़ होती है तो वो इतनी हमारे लिए हार्मफुल नहीं होती, क्योंकि उसमें ट्रैक्शन इतना ज़्यादा लूज नहीं होता है, वो थोड़ी सॉफ्ट सॉफ्ट सी बर्फ़ होती है। लेकिन टाइम के साथ साथ क्या होता है, वो बर्फ़ जो होती है हमारे रोड के डामर के ऊपर जम जाती है, जिसको हम ब्लैक आइस कहते हैं, और वो इतनी ज़्यादा स्लिपरी होती है, उसमें गाड़ी छोड़ो उसमें इंसान का भी चलना यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो आपको ब्लैक आइस के ऊपर गाड़ी को बहुत ध्यान से चलाना है। एक तो सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि ब्लैक आइस को स्पॉट करना बहुत ही ज़्यादा टफ हो जाता है। अब आप पता कैसे करोगे कि आपके सामने जो रोड है वो उसमें ब्लैक आइस है या नहीं। आपके जो गाड़ी के टायर रहेंगे वो पानी को छिड़कना यहाँ पे बंद कर देंगे। दूसरा, जो ट्रक के आपके एंटीना रहते हैं, आपके मिरर के आर्म्स रहते हैं, आपके विंडशील्ड रहते हैं, वो बर्फ़ से ढके रहेंगे। तो आपको पता चल जाएगा कि यार सामने जो है यहाँ पर ब्लैक आइस होने वाली है। सेकेंड लास्ट जो पॉइंट बनता है वो है इंस्पेक्शन के ऊपर। आपको अपने Commercial व्हीकल को अच्छे तरीके से इंस्पेक्ट कर लेना है, अच्छे तरीके से चेक कर लेना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको Tata मोटर्स फ्लीट एज को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है, जिससे आपको पता चलेगा कि आपका जो Commercial व्हीकल है कब वो यहाँ पे नेक्स्ट सर्विसिंग मांग रहा है। ठंडों में दोस्तों देखो, सबसे पहले आपको गाड़ी का इंस्पेक्शन कर लेना। जब भी इंस्पेक्शन की बारी आती है तो आपको अपनी गाड़ी को रेगुलर यहाँ पे चेक करना है। आपको ये नहीं कहना है यार कि मैं तो गाड़ी डेली चला रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी। नहीं, जब भी आप गाड़ी को रोड में निकालोगे उससे पहले आपको अच्छे तरीके से अपनी गाड़ी को चेक कर लेना है। अगर आप लोगों ने अपने Commercial व्हीकल को यहाँ पे पहले से ही अच्छे तरीके से प्रिपेयर करके रख रखा है तो इन फ्यूचर आपको बड़े मेजर इश्यूज आने से आप बच जाओगे, आपका पैसा यहाँ पर बच जाएगा। मैं आपको बता देता हूँ कि आपको रोड में उतरने से पहले आपको किन किन चीज़ों का ध्यान देना है। आपको यहाँ पर इंजन ऑयल को चेक कर लेना है, गाड़ी का जो टायर प्रेशर रहता है आपको उसको चेक कर लेना है, एंटी फ्रीज लेवल को भी आपको चेक कर लेना है। और जैसा मैंने आपसे स्टार्टिंग में कहा था, जो Tata motor fleet Edge app है आपको अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है, क्योंकि उससे आपको पता चलता रहता है कि आपको जो सर्विसिंग अलर्ट है और आपके जो ट्रैक सर्विस इंटरवल है वो किस तरीके से यहाँ पे चल रहे हैं। और ये Tata मोटर्स फ्लीट एज वाला जो ऐप है इसका लिंक मैंने आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। लास्ट जो पॉइंट बनता है दोस्तों वो है मेंटेनिंग अ सेफ डिस्टेंस। आपको यहाँ पे सामने वाले गाड़ी से जो डिस्टेंस है आपको बराबर मेंटेन करके चलनी है। बराबर कहने का मतलब है कि आपको थोड़ी दूरी बना के चलना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे ठंडों का टाइम होता है, आपको पता है ठंडों में फॉग आता है, तेज़ हवाएं चलती हैं, बर्फ़ पड़ जाती है, तो जिसकी वजह से क्या होता है जो विजिबिलिटी होती है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो अगर आपके सामने जो व्हीकल चल रहा है, अगर आप उससे चिपक के चल रहे हो और इन केस उसने इमरजेंसी में एकदम से ब्रेक अप्लाई करा तो आपका जो यहाँ पे Commercial व्हीकल है वो उससे जाके यहाँ पे टकराएगा, जिससे एक बड़ा नुकसान आपको भी हो सकता है और आपके सामने वाले को भी और आपके पीछे वाले व्हीकल्स को भी हो सकता है। तो आपको हमेशा एक सेफ डिस्टेंस मेंटेन करके चलना है। अगर आपको ये ड्राइविंग टिप्स अच्छी लगी होगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और हमारी डेली वीडियोस के लिए हमें फॉलो भी कर सकते हो, ताकि आपको आइडिया मिलता रहे अपने Commercial व्हीकल के बारे में। तो thanks for watching दोस्तों, मैं आपको मिलता हूँ बहुत जल्द ऐसे एक नई वीडियो के संग। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।